Hello friends, good evening, नमस्कार। मैं दीपक रोहिला आपका स्वागत करता हूं दोस्तों Money Mantra के एक और यूट्यूब वीडियो में। अपना मिशन सर, मैं हमेशा देखो वीडियो के स्टार्ट होने से पहले मैं जो अपना मिशन है वो हमेशा डिस्कस करता हूं, आपको बताता हूं कि अपना मिशन है let's grow together. हम एक दूसरे की हेल्प करके आगे बढ़ सकते हैं, मैं ऐसा मानता हूं और मैं पूरी कोशिश करता हूं आपकी हेल्प करने में और जो लोग मेरे ऑफिस आते हैं उनकी भी हेल्प करने में। अब चलते हैं सीधा stocks की तरफ और सबसे पहले अपने 3600 सब्सक्राइबर हैं, ब्रांड एम्बेसडर हैं, उनका दिल से धन्यवाद। Each one of you, thank you friends, thank you very much. आप लोगों का विश्वास और आपके जो कमेंट होते हैं, आपके लाइक होते हैं, वो मुझे मोटिवेट करते हैं स्टॉक ढूंढ के लाने में। Thank you friends. आज भी हमने कुछ ऐसे स्टॉक डिस्कस किए थे जो डे टाइम में भी आपको पैसा बना के दे के गए होंगे। अगर आपने रेगुलरली अपने जो टेलीग्राम चैनल है उसको फॉलो करते हैं तो टेलीग्राम चैनल पर भी देखो मैंने आपके साथ 9:27 पे शेयर किया था, मार्केट 2% के करीबन डाउन थी, तब भी मैंने ये चार्ट शेयर किया था, keep an eye on Vaibhav Global looks good above 320 level. तो 320 का लेवल ये मार्क किया था, अगर इससे ऊपर जाएगा तो अच्छा लगेगा। जब से ये यहाँ से बाहर निकला 320 से 340 हाई भी बनाया इसने आज। तो उम्मीद करता हूँ कि लोगों ने विश्वास करके इस स्टॉक को बाय किया होगा और दिन के अंदर 6 से 7% के रिटर्न भी बनाए होंगे। बढ़ते हैं सर नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। हमने लास्ट वीक में फ्राइडे को डिस्कस किया था सर मझगांव डॉक, ये वाली कैंडल पे, और आज मंडे को मार्केट ज़बरदस्त डाउन थी पर स्टॉक ने ज़बरदस्त रिटर्न दिए हैं। चांस देखो मार्केट कैसे चांस देती है, मार्केट जो लास्ट का क्लोजिंग था उससे नीचे ओपन हुआ है 343 और हाई देखिए आज का कितना है 403, करीबन 70 रुपये, 60 से 70 60 रुपये करीबन आपको दिए हैं सर इसने स्टॉक ने आज। तो परसेंटेज आप कैलकुलेट कीजिए कि एक दिन में कितना परसेंट इसने पैसा बना के आपको दिया है। कुछ लोगों ने स्क्रीनशॉट शेयर किए थे होल्डिंग के, बट मैं वो यहाँ शेयर नहीं कर रहा हूँ, ज़रूरत भी नहीं है भाई, जिसका प्रॉफिट है उसका प्रॉफिट है, हमको देखने से खुशी मिलेगी ठीक है, पर हम ऐसे शो ऑफ नहीं करना चाहता मैं बस। एक स्टॉक हमने डिस्कस किया था एजिस लॉजिस्टिक्स, ये स्टॉक हमने डिस्कस किया था ये वाले लेवल पे 360 260 के लेवल पे। अब 260 के बाद आज की जो कैंडल आप देखेंगे जबरदस्त ग्रीन कैंडल अच्छे वॉल्यूम के साथ, RSI देखो अभी डेली के अंदर क्रॉस मार्क किया इसने आज के दिन में ही क्रॉसिंग।
तो पैसा इसने आज भी बना के दिया है। उस टाइम पे हमको लगता था कि ये 40-60% का रिटर्न अपने को दे सकता है, तो आज कुछ परसेंट तो आज ही निकल गए हैं। अभी इसका एक बार वीकली व्यू देखते हैं, क्या इसके अंदर इन्वेस्टेड रह सकते हैं हम। तो सर वीकली व्यू ये है, इसके अंदर अभी भी इन्वेस्टेड रह सकते हैं 325 और 370 के लिए। और जो लोगों ने यहाँ पे बुक क्वांटिटी बाय की थी, 30 रुपये पर स्टॉक आपको प्रॉफिट मिल रहा है। चाहे तो कुछ क्वांटिटी आप बाय सेल ऑफ कर सकते हैं, 20% 25% क्वांटिटी को निकाल सकते हो। प्रॉफिट बुकिंग टाइम पे बहुत ज़रूरी है। देखो आप दोस्त मैसेज करते हैं कि सर ये स्टॉक नीचे आ गया, ऊपर था, मैंने प्रॉफिट बुक नहीं किया, तो सर टाइम पे प्रॉफिट बुक करना is an art. हम सबको समय पर अपना प्रॉफिट बुक करते रहना चाहिए। 100% क्वांटिटी ना सही, 30% कीजिए, 40% कीजिए, but profit booking is important. Next होगा सर लिखिता। लिखिता में आपको मैं दिखाऊं, ये ट्रेंड लाइन हमने मार्क की है यहाँ से 11 जून 2021 का ये टॉप था, वहाँ से इसको हमने मार्क किया, स्टार्ट किया, और ये वाला जो हाई है ना इधर मीट किया। इसको मिलाने के बाद आगे बढ़ाया तो यहाँ पे आप देखेंगे लास्ट वर्किंग डे था जो फ्राइडे, उसको ब्रेकआउट हुआ है। लास्ट वर्किंग डे पे देखो फ्राइडे को वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा था। आज के दिन उस ट्रेंड लाइन के ऊपर स्टॉक बंद होने में कामयाब हुआ। ये देखिए मैं इसको थोड़ा सा एनलार्ज कर देता हूँ। यहाँ पे स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जाने में कामयाब है, वॉल्यूम में भी ग्रीनरी है। लिखिता अभी 305 पे ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक में हम इन्वेस्टेड रह सकते हैं फॉर 339, 340 टू 378, इन दो टारगेट के साथ। ज़्यादा बड़े टारगेट नहीं रखेंगे, पहले ये दो टारगेट ही रख रहे हैं, इन दो टारगेट के साथ इसमें इन्वेस्टेड रहेंगे। हाँ, समय के साथ देखो पेशेंस है तो होल्ड कर सकते हैं, तो या ये लेवल भी आ सकते हैं। पेशेंस करेंगे, होल्ड रखेंगे तो हमको ये वाले लेवल भी मिल जाएंगे, 450 तक के लेवल भी मिल जाएंगे। तो पहले शॉर्ट टर्म का व्यू चेक करते हैं, 339, 360, 380, उसके बाद हम और आगे भी चेक कर लेंगे। तो स्टॉक अच्छा है, RSI भी अच्छी है डेली के बाद में। और वीकली व्यू भी आपको दिखा देता हूँ कि वीकली व्यू में देखिए यहाँ पे आप क्लियर कट नजर आएगा कि स्टॉक कितनी बार इस ट्रेंड लाइन से ऊपर जाने की कोशिश करी है, बट फाइनली लास्ट वीक में कामयाब हुआ और इस वीक इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो एक अच्छा चांस है आपको यहाँ पे पैसा बनाने का। आप अपने पोर्टफोलियो में कुछ क्वांटिटी बाय करके रख सकते हैं लिखिता इंफ्रास्ट्रक्चर की। नेक्स्ट स्टॉक है सर फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज। अब फिनोलेक्स इंडस्ट्री का पहले मैं डिस्कस कर रहा हूँ ये डेली चार्ट।
हमने कुछ नहीं किया है, जस्ट ये लास्ट जो टॉप था वहाँ से एक रे निकाली, रे भी यहाँ से आप उठा सकते हो। ये ट्रेडिंग व्यू के साइड से ये रे वाला ऑप्शन यहाँ पे आता है, थर्ड ऑप्शन रे, रे उठाई हमने और रे के नेक्स्ट हाई को मीट कर दिया और रे अपने आप आगे बढ़ जाएगी। अब देखेंगे यहाँ पे आपको ब्रेकआउट मिल गया है, ये यहाँ पे आपको ब्रेकआउट मिल गया। अब पिछले 2-3 दिन से ये स्टॉक, ये कैंडल्स है ना, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ट्रेड कर रही है और आज के दिन देखो मार्केट कितनी नेगेटिव थी, फिर भी स्टॉक ने ग्रीन कैंडल दी है, वॉल्यूम के साथ दी है। और RSI आप देखेंगे इसका तो RSI कहाँ पे है, 63, बहुत ही अच्छे हेल्दी लेवल पे है RSI। तो यहाँ पे स्टॉक के अंदर कुछ इन्वेस्टमेंट आप प्लान कर सकते हो। अभी हम इसका वीकली व्यू देखते हैं, वीकली व्यू में और कैसा लग रहा है आपको ये। अब देखो ये यहाँ से ना क्लियर नज़र आ रहा है कि ये ब्रेकआउट है। ये देखिए ये यहाँ से यहाँ तक रहा स्टॉक, ये ब्रेकआउट आ गया है। अब ब्रेकआउट के बाद हम टारगेट कैसे रख सकते हैं, अभी नियरेस्ट टारगेट हम रख रहे हैं 164 का, then 187 का। छोटे छोटे टारगेट के साथ आगे बढ़ेंगे, पेशेंस रखेंगे, पेशेंस है हमारे अंदर और हम लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। 200 प्लस और 230 प्लस भी हम सोच सकते हैं, ये स्टॉक अपने को दे सकता है। अभी आप चेक करेंगे कि स्टॉक अभी ट्रेड कहाँ कर रहा है, 148 के अराउंड ट्रेड कर रहा है। यहाँ से अपने को 50-60% के रिटर्न निकल सकते हैं दोस्तों, if you want to stay invested in this stock. अच्छा स्टॉक है। अब वीकली RSI भी आपको देखें तो 48 अराउंड वीकली RSI है। स्टॉक अच्छा है, कुछ क्वांटिटी आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक है PNC infrastructure. देखो PNC infrastructure से के बारे में बताने से पहले एक बार मैं बताता हूँ ओशियन बोल्ट के बारे में। ओशियन बोल्ट आप सब I think each and every one आप जानते हैं ओशियन बोल्ट को। ट्रैक पे सबसे कम समय में सबसे कम दौड़ता है, हार्डली 9 to 10 second लगाता है 100 मीटर को पार करने के लिए, बट वो केवल 9-10 सेकंड ही दौड़ता है क्या सर? उसके लिए उसकी 20 साल पहले की मेहनत होती है। 20 साल से वो मेहनत कर रहा है, अपने आप को फिट कर रहा है, अपने आप को मेंटेन कर रहा है, अपने आप की स्ट्रेंथ बढ़ा रहा है, स्टेमिना बढ़ा रहा है उस 9 सेकंड के लिए। तो जो दोस्त कह रहे हैं कि केवल चार्ट यहाँ पे बता के चले जाते हो, पैसा रेट बता के चले जाते हो, तो सर पिछले कुछ सालों की मेहनत है इसके पीछे, वो एक वीडियो में डिस्कस नहीं हो सकती है। तो पेशेंस के साथ हम एक दूसरे का साथ देते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे सर हम। अब बात करते हैं PNC infrastructure की। PNC infrastructure मैंने आपको टेलीग्राम में अगर आप जाके देखेंगे, टेलीग्राम पे मैंने आपके साथ PNC infrastructure share किया था, ये 255 के लेवल पे, ये की मैसेज भी चार्ट के साथ भेजा था 255 रुपये के लेवल पे। अभी 255 से 290 प्लस हो गया है। यहाँ पे देखो इस वाले लेवल पे ये जो कैंडल थी ना, ये वाली candle, third one this candle, यहाँ पे हमने इसको पिक किया था। उसके बाद पैसा बन गया लोगों का। अब इस लेवल का ब्रेकआउट आ गया है, तो ये जो नेक्स्ट लेवल है ना, ये बड़ा ही लग रहा है कि यहाँ पे आज इसने इसको टच भी कर दिया, 290 के लेवल को टच कर दिया। नेक्स्ट हडल देखो, ये वाले जो टॉप है ना, ये यहाँ से नीचे गिरा है, ये नेक्स्ट हडल और नेक्स्ट टारगेट है दोस्तों 310 रुपये, 310। उसके बाद नेक्स्ट हडल है ये वाले टॉप्स, देखो यहाँ पे कितनी बार यहाँ से वापस नीचे गया है स्टॉक, तो नेक्स्ट हडल 340, 345 की है। उसके बाद ये यहाँ पे कितनी बार देखो आप देख सकते हो कितना झुंड है यहाँ पे कैंडल्स का, तो ये 390 हमारा नेक्स्ट टारगेट है। पेशेंस के साथ होल्ड करेंगे तो हमको टारगेट भी मिलेंगे समय पे, समय के साथ। देखो मार्केट को टाइम नहीं कर सकते हैं, मार्केट में टाइम लगा सकते हैं, तो ये आपको डिपेंड करता है कि आप इसमें शॉर्ट टर्म व्यू से ट्रेड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। 255 से 290 प्लस गया है तो आज पैसा बन गया होगा आपका, आप बुक करना चाहते हैं बुक कर सकते हैं। कुछ क्वांटिटी को लेके जाना चाहते हैं 310, 340, 390 पे, तो उसको भी ले जा सकते हैं दोस्तों। अभी इसमें जो एक और व्यू नज़र आता है, इसका चाहें तो एक बार इसका वीकली व्यू भी चेक कर लेते हैं दोस्तों, वीकली व्यू। और देखो वीकली में और अच्छा लग रहा है चार्ट। RSI देखेंगे आप, RSI 60 का RSI, healthy RSI है, इन्वेस्टमेंट करने की जगह नज़र आ रही है, तो पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो दोस्तों। और फाइनली मैं आपसे ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा, देखो 30 to 40% ये स्टॉक भी दे सकता है, बट मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि किसी भी स्टॉक में जो यहाँ पे मैंने डिस्कस किए हैं आपके साथ, उनमें इन्वेस्ट करने से पहले अपने तरीके से, अपने व्यू से एनालिसिस ज़रूर करें। खाली मेरी बात सुन के ही किसी स्टॉक में इन्वेस्ट ना करें, अपने एनालिसिस कर सकते हैं, फंडामेंटली कंपनी के बारे में चेक कर सकते हैं, टेक्निकली चेक कर सकते हैं, उसकी फाइनेंशियल शीट टेस्ट चेक कर सकते हैं, बैलेंस शीट चेक कर सकते हैं, कंपनी के लास्ट 3 क्वार्टर 4 क्वार्टर का प्रॉफिट चेक कर सकते हो, लास्ट 3 ईयर 1 ईयर 2 ईयर में क्या रिटर्न दिया कंपनी का वो चेक करो। तो अपने एनालिसिस बढ़ाइए सर, रीडिंग बढ़ाएंगे तो आपकी लर्निंग बढ़ेगी। तो मैं चाहता हूं कि आप सब लोग लर्न करते रहो सर। Thank you friends, आज के वीडियो में इतना ही था। जो दोस्त हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, एक अपना छोटा सा चैनल है Money Mantra विद दीपक रोहिला, जहाँ पे मैं वीकली डेली बेसिस पे आपके साथ कुछ चार्ट और कुछ स्टॉक आइडियाज़ शेयर करता रहता हूँ। तो आप यहाँ आना चाहें, जुड़ना चाहें तो आप सबका मोस्ट welcome है दोस्तों। इसी के साथ यहीं पे वीडियो को समाप्त करते हैं friends. Thank you for watching Money Mantra. Money Mantra पे बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद दोस्तों। Have a wonderful time with your family and friends. जय हिंद, जय भारत।